हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस यानी भारतीय डाक विभाग की तरफ से आने वाली जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक के चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पदों पर चौथी यानी 4th merit list के बारे में। आपको पता होगा आपकी तीसरी मेरिट लिस्ट आ चुकी है। दो राज्यों के result को पब्लिक नहीं किया गया और दो राज्यों के result इससे पहले आ चुके थे। दो राज्य कौन से हैं? एक तो आपका झारखंड और एक महाराष्ट्र, जहां पर इलेक्शन के लिए जो है तो तारीख आ चुकी है और परिणाम की तारीख भी आ चुकी है। तो जब तक वहाँ पे इलेक्शन हो नहीं जाते और इलेक्शन के परिणाम नहीं आ जाते तब तक आपको उन राज्यों की मेरिट देखने को नहीं मिलेगी। और दो राज्य ऐसे हैं जैसे जम्मू कश्मीर और हरियाणा, जहां की मेरिट अभी कुछ ही दिन पहले यानी 14 अक्टूबर को आई थी और 29 तारीख तक उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का समय दिया गया है। तो उन चार राज्यों को छोड़ के बाकी 19 राज्यों की मेरिट आ चुकी है। आपकी तीसरी लिस्ट अगर अभी तक देखा नहीं है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उसको आप लोग जरूर देखिएगा। कल से बहुत सारे कमेंट मैसेज आ रहे हैं कि अभी भी cutoff बहुत ज़्यादा गया हुआ है, जिस वजह से मेरा नाम नहीं आया, तो क्या चौथी लिस्ट आएगी और अगर चौथी लिस्ट आएगी तो किस डेट को आएगी, क्या सभी राज्यों की एक साथ आने की पॉसिबिलिटीज़ है, कितने बच्चों का नाम रहेगा, क्या जीडीएस की भर्ती प्रक्रिया एकदम से सही चल रही है, इस बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ सके। और अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम की लगे तो इस वीडियो को एक लाइक करने के बाद आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करिएगा। तो दोस्तों, आपको बता दें तीसरी जो मेरिट लिस्ट है 19 राज्यों की आई है, लेकिन इनमें से भी कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पे आपको डिवीज़न वाइज जो मेरिट लिस्ट है वो देखने को नहीं मिली है। जैसे मान के चले कि उत्तर प्रदेश एक राज्य है, लेकिन उत्तर प्रदेश के किसी ज़िले के अंदर, जिसको हम इंडिया पोस्ट ऑफिस की भाषा में डिवीज़न कहते हैं, अगर किसी डिवीज़न या किसी ज़िले में चुनाव है तो वहाँ की मेरिट को अभी नहीं जारी किया गया। जब तक वहाँ पे चुनाव हो नहीं जाते, result उनका आ नहीं जाता, तब तक आपको वहाँ की मेरिट देखने को नहीं मिलेंगी। बाकी 19 राज्य ऐसे हैं जहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, उनकी मेरिट लिस्ट आ चुकी है, आप लोग अपना result देख चुके होंगे। थर्ड लिस्ट के अंदर आपके टोटल जो बच्चों की संख्या वो दस हज़ार से ज़्यादा है, यानी दस हज़ार बच्चों का नाम आया है। ये केवल उन्नीस राज्यों का है, इनमें से दो ऐसे राज्य हैं जिनकी मेरिट नहीं आई, महाराष्ट्र और झारखंड, और दो ऐसे राज्य हैं हरियाणा और जम्मू कश्मीर जिनकी मेरिट लिस्ट पहले ही आ चुकी थी, नहीं तो ओवरऑल आपके लगभग तेरह से पंद्रह हज़ार बच्चों के नाम आने थे। तो उन्नीस राज्यों के अंदर आपके टोटल दस हज़ार प्लस बच्चों के नाम आए हुए हैं, जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी।
अभी फोर्थ लिस्ट के अंदर मान के चलें कि अगर सभी राज्यों की लिस्ट आती है, यानी कि आपके नवंबर के आखिरी में, या यूँ कहें अभी हम डेट की बात करेंगे, अगर मान लीजिए बाई चांस झारखंड और वह महाराष्ट्र के इलेक्शन कंडक्ट हो जाते हैं और हरियाणा जम्मू कश्मीर की अगली लिस्ट आएगी तो सभी राज्यों के मिला के यानी तेईस सर्किल या तेईस राज्यों के मिला के सात हज़ार से ज़्यादा बच्चों के नाम अभी आने बाकी हैं। तो आप लोगों को नाम भी आ सकता है। एक छोटी सी गड़बड़ी पाई गई है जो आपकी तीसरी लिस्ट आई है। एक सर्कल ऐसा है जहां पे 28 परसेंट पर बच्चे का चयन हुआ है। इसके बारे में आपको प्रूफ हम दिखाएंगे। जीडीएस के अंदर कुछ तो बहुत बड़ा लफड़ा चल रहा है, कुछ तो बहुत बड़ी गड़बड़ी चल रही है, जिससे मिनिमम जो पासिंग परसेंटेज होते हैं 33 परसेंट होते हैं, पर 28 28 परसेंट वाले बच्चों के नाम आ जाते हैं, जबकि इनसे ज़्यादा परसेंट वाले बच्चे लाइन में लगे रहते हैं। ऐसा कैसे हो जाता है इसके बारे में तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ऐसा चल रहा है और आपको प्रूफ भी आगे दिखाएंगे। कुल मिला के जीडीएस में नौकरी चाहिए तो कंप्लीट पैकेज है। आज के ये वीडियो इसको देखिएगा और समझिएगा। पहले हम ऑफिशियल वेबसाइट पे चलेंगे, फोर्थ लिस्ट की डेट के बारे में डिस्कस करेंगे और कम परसेंट पे सिलेक्शन कैसे हुआ, कट ऑफ क्या रहा इसके बारे में, उसके बाद आपको हम और भी अच्छे से जानकारी देने वाले हैं। तो अभी हम इंडिया पोस्ट ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं, India post G D S online dot government dot in, और यहाँ पे जो आपकी लिस्ट आई हुई है यानी थर्ड लिस्ट, उसके बारे में जानकारी है। Third list of short listed candidate published, यहाँ पे आपका दो राज्यों को छोड़ के पब्लिक किया गया है जिनके नाम यहाँ पे दिए गए हैं। एक तो आपका झारखंड है। आपको एक काम करना है, अगर आप झारखंड से हैं तो पता करिए कि इलेक्शन की डेट और इलेक्शन के परिणाम यानी रिजल्ट की डेट क्या है। उसके बाद हम जो है तो आप कमेंट करके बताएं। यहाँ पे देखें झारखंड, महाराष्ट्र और 48 डिवीज़न्स ऐसे हैं जिनके रिजल्ट नहीं आए, यानी टोटल 48 ज़िले भी ऐसे हैं किसी न किसी राज्य के जहां पर इलेक्शन कंडक्ट है ECI election commission of India के द्वारा, इस वजह से आपके रिजल्ट को पब्लिक नहीं किया गया। तो अभी आपको थोड़ा इंतजार करना होगा। इसके अलावा जो भी मेरिट आए हैं यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट के सामने प्लस की बटन पे, आप देखिए सप्लीमेंट्री लिस्ट यहाँ पे थर्ड लग चुकी है। हम यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट की जो थर्ड लिस्ट है उसको डाउनलोड करते हैं, क्योंकि इसी के माध्यम से आपको हम जानकारी दे पाएंगे। पहले तो आपको हम बता देते हैं कि आपकी जो नेक्स्ट मेरिट है उसकी डेट क्या रहेगी, उसके बाद जो गड़बड़ी पाई गई है उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि GDS online engagement schedule जुलाई 2024 नॉर्थ ईस्ट सर्कल है, लिस्ट आपकी थर्ड यहाँ पर अपडेटेड है। These shortlisted candidates should get their document verified through the divisional head mentioned against their name or before 4/11/2024, यानी कि जो आपकी मेरिट आई हुई है थर्ड 19 राज्यों की, इनमें आपको जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का समय दिया गया वो 4 नवंबर का दिया गया है। तो आप 4 नवंबर को आपको जो है तो आखिरी डेट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। कम से कम अगर इसमें हम मैक्स टू मैक्स हालांकि 7 दिन लेकर चलते हैं, लेकिन इस बार हम अधिकतम लेकर चलेंगे 10 दिन, यानी एक्स्ट्रा में 10 दिन लग सकते हैं इनको रिजल्ट को जारी करने में। तो 4 नवंबर ये हो गया और 10 दिन हम पकड़ के चलते हैं कि नेक्स्ट मेरिट को आने में समय लगेगा तो 14, यानी कि अगले 14 या 15 नवंबर को आपकी जो फोर्थ मेरिट लिस्ट है वो देखने को मिलेगी। तो जो आपके तारीख है, हम पहले ही बता दे रहे हैं कि आपको 14 से लेकर 15 नवंबर के बीच में आपकी चौथी लिस्ट देखने को मिलेगी। हमने मैक्स टू मैक्स 10 दिन का समय लिया है, क्योंकि इस बार हमने देखा कि आपकी 10 अक्टूबर के आसपास मेरिट आनी थी, लेकिन वो आई कब? आपकी 19 तारीख को, यानी कि 19 अक्टूबर को। तो आपका 9 दिन का एक्स्ट्रा समय लगा, तो हम अपनी तरफ से मैक्स टू मैक्स समय लेकर चल रहे हैं। आपका यहाँ पे 14 से 15 दिन के, सॉरी 14 से 15 नवंबर के अंदर रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब देखिए, हमने नॉर्थ ईस्ट सर्कल का जो नोटिफिकेशन है, यूँ कहें कि पीडीएफ ओपन किया है, इसमें हम आपको गड़बड़ी दिखाते हैं कि कहाँ पे एक्चुअल में सिलेक्शन हुआ है कम कम परसेंट वाले बच्चे का। हालांकि यहाँ पे जो पचासी जो हमने कट ऑफ बताया था, जैसे एस सी एस टी में हम बताए थे आपको पहले भी कि अगर आपके 80 से ऊपर है तो आपके नाम आने हैं। पी डब्ल्यू डी में हमने बताया था पैंसठ, यहाँ पे पचहत्तर वालों का नाम आया हुआ है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। लोकल भाषी क्षेत्रों का कट ऑफ सही से गया है। अब यहीं पर हम आपको दिखाते हैं कि कम परसेंट वाले बच्चों का जो नाम है वो कहाँ पे आया है। तो 600 क्रमांक पे जब चलेंगे तो आपको कम परसेंट वाले बच्चों का भी नाम देखने को मिलेगा। तो अभी हम यहाँ पे आ चुके हैं जहाँ पे आपको कम परसेंट वाले बच्चों का नाम देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे कैटेगरी देखिए पीडब्ल्यूडी है, यहाँ पे हमने बोला था कि पैंसठ प्लस है तो आपका नाम आएगा, सत्तर वालों का नाम आया है। अगर हमारे कट ऑफ पर आपको यकीन नहीं है तो हम आगे आपको दिखा देंगे। फिलहाल हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे देखें तो आपको देखने को मिलेगा छः सौ बावन नंबर पे अगर आप फोकस करेंगे तो यहाँ पे देखिए अरुणाचल प्रदेश डिवीज़न में पीडब्ल्यूडी ही कैटेगरी है, लेकिन यहाँ पे अट्ठाईस दशमलव पाँच यानी कि 28 परसेंट वाले बच्चे का नाम आया। अब लोग कहेंगे कि यहाँ पे गड़बड़ी पाई गई है, लेकिन इसके पीछे एक बड़ी वजह है, आपको बता दें पीडब्ल्यूडी में बहुत ज़्यादा कट ऑफ हमेशा से नहीं गया है। ये पीडब्ल्यूडी डीई कैटेगरी ऐसी है, ऑटो जनरेटेड मेरिट लिस्ट में ये होता है कि अगर आपके कैटेगरी में कोई भी आपसे आगे नहीं है तो आपका नाम आएगा, आपके परसेंट चाहे एक ही क्यों ना हो। मान लीजिए कोई दो परसेंट या तीन परसेंट वाला नहीं है तो एक का नाम आएगा। तो यहाँ पर P W D E category में ऐसा है कि इन्होंने फॉर्म भरा अट्ठाईस दशमलव पाँच परसेंट डाले, अब इनकी कैटेगरी में इनसे ऊपर का कोई नहीं मिला तो इनका नंबर आ गया। अब मैं ये नहीं कह सकता कि वहाँ पे स्टेट का क्या पासिंग नंबर होता है, क्योंकि हमारे यहाँ तो एमपी से आते हैं और यहाँ पे थर्टी थ्री मिनिमम चाहिए होता है पासिंग के लिए, और इनका ट्वेंटी एट पॉइंट एट है। अब पता नहीं अट्ठाईस दशमलव पाँच में कैसे सिलेक्शन हो रहा है। बाकी हमको कोई संशय नहीं है, कैटेगरी भी अलग है, तो एक बार ये रीवेरीफाई ज़रूर करें, अगर कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो फिर उस पर एक्शन जरूर ज़रूर लें। अभी हम आपको बताते हैं कि हमने ये कट ऑफ का क्राइटेरिया आपको पहले से बताया था कि नहीं। तो दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक मिलेगा। अगर अभी तक आप लोगों ने थर्ड लिस्ट को ज्वाइन नहीं किया है, देखा नहीं है तो उसको जरूर देखें। व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें और ये हमारी वेबसाइट्स हैं जहां से आप एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे हमने देखें पहले ही बताया था कि 19 अक्टूबर एक्सपेक्टेड है और 19 तारीख को ही हमारा रिजल्ट आया था। यहाँ से नीचे आएंगे सभी राज्यों के आपको नाम मिल जाते हैं, सभी राज्यों के सामने आपके बटन्स हैं, क्लिक here की आप लोग क्लिक कर सकते हैं। झारखंड और महाराष्ट्र में थर्ड लिस्ट not released, यानी कि अभी तीसरी लिस्ट आई नहीं हुई है। अब अगर आप पीडब्ल्यूडी के कट ऑफ पे देखेंगे तो पैंसठ प्लस वालों का नाम हमने बताया था ऑलरेडी आ चुका है।
एससी और एसटी में 80 प्लस वालों का बोला था, आ चुका है। और जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी में पचासी से 100 वालों का आ चुका है। तो अभी हम फोर्थ लिस्ट का भी अपडेट कर देंगे, उसके लिए आपको चैनल के साथ कनेक्टेड रहना है। और यहाँ पे अभी सात हज़ार बच्चों का नाम आना बाकी है और आपकी चौदह से पंद्रह नवंबर के बीच में मेरिट भी आ जाएगी, तो आपको रेडी रहना चाहिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।